इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं स्वर्गीय श्रीमती मांगी देवी नथमल जी बाकलीवाल की स्मृति में घीसूलाल धनराज विमला देवी, पन्नालाल उषा देवी, हुकुमचंद गुणमाला, महेंद्र अलका, सुरेंद्र वैशाली, प्रवीण मोनिका, नरेंद्र विनीता, राजेंद्र सारिका, विनय प्रज्ञा, अमित सपना, अनुराग सोनल, रौनक मानसी, अनीश हर्षिता, वर्धमान अक्षांशी, रोहित विज्ञम अधिराज ईशय आर्यन एवं समस्त बाकलीवाल परिवार। जैन को ग्रुप गगराना वाले इचल करंजी मुंबई, अहमदाबाद, भीलवाड़ा, जयपुर।
पिछली गाथा का संदर्भ आगे बढ़ रहा है। सत्रहवें नंबर की गाथा में व्रतों के अतिचारों की बात कही गई थी और यह विषय विशेष रूप से तत्वार्थ सूत्र के सातवें अध्याय में विशेष रूप से स्पष्ट किया गया है। पांचों व्रतों की भावनाएं और पांचों व्रतों के अतिचार की चर्चा जैन ग्रंथों में आती है। व्रतों के पालन के लिए भावना भी भाना पड़ती है और व्रतों में असावधानी से अगर कोई दोष अतिचार लगते हैं तो उनके निराकरण का उपाय भी करना पड़ता है। देखिए, अतिचार असावधानी में लगते हैं। असावधानी में लगे गए अतिचारों का संशोधन होता है। कथनचित इच्छा पूर्वक भी अगर कोई प्रवृत्ति हुई है पर वह बॉर्डर बॉर्डर तक ही है, लाइन लाइन तक ही है, तो उसे भी प्रायश्चित के द्वारा शुद्ध किया जाता है। इसकी सभी व्यवस्थाएं हैं। देखिए, अतिचार की परिभाषा क्या की गई है? कर्तव्यस्य अकरणे वर्जनीयस्य अवर्जने यत् पापम सोतिचारः। किसी करने योग्य कार्य के न करने पर, जो करने योग्य कार्य है उसके न करने पर और त्याग करने योग्य पदार्थ के त्याग न करने पर, दो बातें बताई, करने योग्य कार्य के न करने पर और त्याग करने योग्य पदार्थ के त्याग न करने पर जो पाप होता है उसे अतिचार कहते हैं। करने योग्य कार्य को किया नहीं और जिस चीज का त्याग करना था उसका त्याग किया नहीं, अर्थात अपने आवश्यक कार्य को किया नहीं और जिससे बचना चाहिए था उससे बचे नहीं। इसका नाम क्या है? अतिचार। ऐसे अतिचारों की चर्चा जब आती है, पिछले दिनों में आपको बताया था, अतिचार, अनाचार, अतिक्रम और व्यतिक्रम। अतिक्रम की परिभाषा बताई थी, व्यतिक्रम की परिभाषा बताई थी, अतिचार और अनाचार की भी परिभाषा बताई थी। पिछले दिनों में स्वाध्याय में आपने सुना था। मन में भाव आ जाना अतिक्रम, उस और प्रवृत्ति में जाना व्यतिक्रम, संलग्न हो जाना अतिचार, और एकदम इन्वॉल्वमेंट हो जाना, उसमें उसमें घुल मिल जाना, व्रत को ही छोड़ देना अनाचार। ये परिभाषाएं पहले बताई थी। अतिचार के भेद, बारह व्रतों में प्रत्येक व्रत के पांच पांच अतिचार बतलाए गए हैं। बारह व्रत कौन कौन से? अहिंसादि पांच व्रत, तीन गुण व्रत और चार शिक्षा व्रत। अहिंसादि पांच व्रत, तीन गुण व्रत और चार शिक्षा व्रत। अनुव्रत, गुणव्रत और शिक्षा व्रत, इन व्रतों को बारह व्रत कहा गया है। ये बारह व्रत होते हैं। इन बारह व्रतों में एक एक व्रत के पांच पांच अतिचार यानी दोष बतलाए गए। पांच प्रकार के दोषों की व्याख्या की गई है। तो बारह पंचे साठ ये अतिचार हो गए। इन साठ अतिचारों में सम्यक दर्शन तथा संलेखना के पांच पांच अतिचार और मिला देने पर बारह व्रतों के पांच पांच साठ अतिचार, सम्यक दर्शन संबंधी पांच अतिचार और संलेखना संबंधी भी पांच अतिचार, इस तरह से कुल संख्या अतिचारों की सत्तर हो जाती है। यही अतिचार मल अथवा दोष कहलाते हैं। इन्हीं अतिचारों के लिए मल अथवा दोष कहा गया है। अतिचारों से बचने की चर्चा की जाती है। अब अहिंसा व्रत के लिए अगर अतिचारों की चर्चा करें तो देखिए, अहिंसा व्रत के अतिचार पांच हैं। कौन कौन से हैं? जिस किसी व्यक्ति ने अहिंसा के व्रत को स्वीकार किया है, अब अगर वह सावधानी नहीं रखता है तो कैसे कैसे उसको दोष लगते हैं। सूत्र आया है, बंद बदच्छेदाति भारा रोपनान पान निरोधा।
तत्वार्थ सूत्र के सातवें अध्याय का पच्चीसवां सूत्र है। कौन सा सूत्र है? पच्चीसवां। अहिंसा अनुव्रत के पांच अतिचार। बंध वदच्छेदाति भारा रोपणान पान निरोधा। बंध, वध, छेद, अतिभार का आरोपण और अन्न पान का निरोध, ये अहिंसा अनुव्रत के पांच अतिचार हैं। पहला अतिचार बंध, प्राणी को रस्सी या सांकल आदि से बांधना या पिंजरे में बंद कर देना। अब कोई भी जीव है, प्राणी है, पशु है, वह स्वतंत्र आवागमन करना चाहता है, उसकी प्रकृति है। लेकिन अगर आपने किसी पशु के लिए रस्सी आदि सांकल आदि से बांध के रख दिया, अब वो बंधन में आ गया, ये बंध नाम का अतिचार है। पिंजरे में बंद कर देना, उसकी स्वतंत्रता बाधित हो गई। तोते को पाल रहे हो, पालने के नाम पर उसको बंद करके रखे हो। गाय भैंस आदि पालतू जो जानवर हैं उनको तो बंधन में रखना पड़ता है, लेकिन उनको बंधन में रख करके आप उनकी सुविधाओं का ध्यान भी रखते हो, और पालतू होने के कारण वो आपके पास रहना पसंद भी कर लेता है। लेकिन बाकी जो पालतू नहीं है, और अगर आपने अपनी शौक के लिए उनको बांध करके रखा है, सांकल से, रस्सी से, पिंजरे में बंद करके रखा है, तो उनकी स्वाभाविक प्रवृत्ति बाधित होती है और वह दोष माना जाता है। अब वृत्ति व्यक्ति भी पशु का पालन तो करता है, पशुपालन में उसके लिए आवश्यक जो प्रक्रिया होती है, जानवर की उद्दंडता के नियंत्रण के लिए, जानवर की सुरक्षा के लिए, तो वो उपाय करता है। उसमें उसका परिणाम अगर अच्छा है, सेवा भाव का है, तो दोष नहीं माना जाता है। लेकिन आप क्रूरता का व्यवहार करने के नाम पर, मौज मस्ती के नाम पर, सामने वाले पशु की स्वतंत्रता बाधित करने के नाम पर करते हो और आपका कोई पालतू पशु नहीं है, तो आपको दोष लगेगा। बंद, प्राणी को रस्सी या सांकल आदि से बांधना या पिंजरे में बंद कर देना। बध, कोड़ा, बेंत आदि से पीटना। पशु के लिए कोड़ा है, बेंत है आदि से पीटना, पीटना उसको कष्ट होता है।
निर्दयता का परिणाम पीटने में दिखाई देता है। छेद, नाक, कान आदि अंगों का छेदना। अब देखो, साज श्रृंगार के नाम पर अलग चीज है, सुरक्षा के नाम पर अलग चीज है, दवाई औषधि के नाम पर अलग चीज है। दवाई औषधि के रूप में अगर कुछ कर रहे हो तो उस जानवर की सुरक्षा के लिए है, आप मालिक हो, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और ये बच्चे हैं या कोई जानवर है, उसके साज सज्जा के लिए या थोड़े श्रृंगार के लिए कुछ थोड़ा छेदन करते हैं तो वो आपका एक भाव अलग है, लेकिन उसमें भी उसको तकलीफ तो होती है। सही है, तकलीफ हो और अगर उसका उपयोग हो तो वो मालिक के परिणामों पर निर्भर है। अन्यथा अगर तुम्हारे पास में दया का परिणाम नहीं है और निर्दयता पूर्वक आप केवल मौज मस्ती के लिए कर रहे हो तो पशु के साथ दुर्व्यवहार माना जाएगा। नाक कान आदि अंगों का छेदना, अति भारारोपण, शक्ति से अधिक भार लादना अथवा शक्ति से ज़्यादा काम लेना। जानवर है, जितनी उसकी बोझा ले जाने की क्षमता है उससे ज़्यादा उस पर लादना, शक्ति से ज़्यादा उससे काम लेना, ये भी दोष माना जाता है। सावधानी रखना चाहिए, जानवर की क्षमता देख करके ही उससे काम लेना चाहिए। और ये तो अतिभारारोपण पशु के लिए हो गया, मालिक स्वयं अगर अपने काम में अपनी क्षमता से ज़्यादा करता है तो अपने शरीर पर भी वो अतिभारारोपण कर रहा है। न खाने का समय निश्चित, न पीने का समय निश्चित, असंयमी अविरति हो तो भी उसके लिए दोष माना गया। फिर अगर कोई वृत्ति है तो वृत्ति को तो व्यापार करना चाहिए, लेकिन लोभ भाव में आकर के अतिभारारोपण अपने ऊपर भी नहीं करना चाहिए। आवश्यकता के तो कोई अंत नहीं है, लेकिन लोभ परिणाम को नियंत्रित करना चाहिए। और अपनी दिनचर्या और अपनी सामर्थ्य से ज़्यादा कार्य नहीं करना चाहिए। अतिभारारोपण जानवरों के लिए भी नहीं और अपने शरीर के साथ, अपने समय के साथ भी नहीं करना चाहिए। अन्न पान निरोध, समय पर खाना पीना नहीं देना।
समय पर खाना पीना नहीं देना। बताओ, तुम अपने खाने का ध्यान रखते हो और दो बार की जगह चार बार खाते हो और उसका ख्याल ही नहीं रख रहे। आपने उसका पालन किया है, आपने उसको परिवार का सदस्य बनाया है, लेकिन खाने पीने का अगर उसका ध्यान नहीं रखोगे तो आपको बहुत बड़ा दोष लगेगा। बहुत बड़ा दोष है। ये अहिंसा के व्रत पालन करने वाले के दोष हैं। अहिंसा का व्रत आप कह तो रहे हो कि हम पाल रहे, लेकिन ऐसी लापरवाही करोगे तो ये दोष माने जाते हैं। इन दोषों का निराकरण होगा तभी आप अहिंसा के व्रत का पालन करने वाले माने जाओगे। इसमें खेती किसानी करने वाला भी आ गया, व्यापार धंधा करने वाला भी आ गया, और अपने अधीनस्थ नौकर चाकरों को रखने वाला सर्विस का मालिक अधिकारी भी आ गया। अहिंसा का व्रत कोई भी पाल सकता है, किसान भी पाल सकता है, व्यापारी भी पाल सकता है और अधिकारी भी पाल सकता है। हाँ, मंदिर में बैठ कर के अहिंसा का धर्म तो होता है। अरे आप सड़क पर धंधा पानी करते भी अहिंसा का पालन कर सकते हो, रोजी रोटी कमाते हुए भी, धंधा पानी करते हुए भी आप अहिंसा का व्रत पाल सकते हो। किसान में किसान किसान खेत में अपना काम करते हुए भी अहिंसा का पालन कर सकता है। अहिंसा के पालन करने के लिए हर जगह अवसर है, उतनी हमारी समझ हो, हम अहिंसा के उस महत्व को समझते हो, अहिंसा के प्रति हमारी उतनी आस्था हो, तो हम कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं। इन व्रतों का पालन मंदिरों में तो होता ही होता है, घर परिवार, व्यापार, खेती किसानी में भी इन व्रतों का पालन होता रहता है। और ऐसे अनेक उदाहरण हैं भैया। हाँ, महाराज के पास ही धर्म होता है ऐसा नहीं, मंदिरों में पूजा पाठ में ही धर्म होता है ऐसे वो तो होता ही है। मंदिरों के पूजा पाठ का धर्म तो है, गुरुओं की सेवा का धर्म तो है, लेकिन व्यापार धंधे में भी व्यक्ति धर्म का पालन कर सकता है, कर सकता है। उसके लिए उसका उसका भाव आना चाहिए। तो देखो, ये जो अहिंसा संबंधी व्रत के अतिचार लिखे गए हैं, इसमें कितनी सूक्ष्मता है। बंध, बद, छेद, अतिभारारोपण और अन्नपान निरोध।
जब तक हमारे मन में अपने आश्रित रहने वाले सदस्यों के प्रति करुणा का भाव, दया का भाव, स्नेह का भाव नहीं आएगा, तब तक हम धर्म का पालन नहीं कर सकते। चाहे तिलक लगा करके आप अपने आप को धर्मात्मा दिखाओ, माथे पर बड़ा बड़ा तिलक लगा लो, चाहे जनेऊ पहन पहन करके आप खूब सारा दिखाओ, चाहे धोती दुपट्टा पहन करके आहार दान के लिए खड़े हो जाओ, अच्छे अच्छे कलश लेकर के साधुओं का पड़गाहन करो, उनको आहार दान करो, चाहे आप अच्छे शुद्ध वस्त्र पहन करके भगवान का अभिषेक करो, भगवान की पूजा करो, चाहे कितना भी दान पुण्य करो, ये सब बिना दया बिना करुणा के सफल होने वाले नहीं हैं। बाहर जाकर के खूब धर्म दिखाओ, खूब दान करो और घर में परिवारी सदस्य परेशान रहें, घर का सगा भैया रोटी पानी को परेशान है और तुम लाखों करोड़ों रुपया का भंडारा बाहर करा रहे हो, तो ये तुम्हारा धर्म सब दिखाने का धर्म है। बाहर करोड़ों खर्च कर रहे भंडारे में और तुम्हारा कुटुंब का तुम्हारा सगा भैया है धंधे पानी से परेशान है, बीमार है, उसकी तुम रीझ बूझ नहीं कर रहे, पूछताछ नहीं कर रहे। महाराज वो भी तो ऐसा ही है। अरे वो कैसा भी हो लेकिन है तो तुम्हारा। उतना ज्यादा नहीं करो तो थोड़ा करो। आपको करोड़ों बाहर खर्च करना है, करोड़ों बाहर कर लो, लेकिन यहां पर हजार लाख रुपया तो लगा दो, कम से कम उतने में तो तुम्हारा भला हो जाएगा। ऐसी दृष्टि भी आनी चाहिए। बाहर जो करना है करो, लेकिन अपने आश्रित सदस्यों का भी ध्यान रखो। यह भी बहुत बड़ा धर्म माना गया है भैया। हाँ, धर्म बहुत सूक्ष्म है। तो अहिंसा के व्रतों में बंद का ध्यान रखना, बद छेद अतिभारारोपण और अन्न पान निरोध, आचार्य उमा स्वामी महाराज जी ने तत्वार्थ सूत्र में ये पांच अतिचार लिखे हैं। अहिंसा व्रत के अतिचार हैं। अहिंसा अणुव्रती के लिए इसमें सावधानी रखना पड़ती है और जब इनसे बचेगा तो उस व्रती श्रावक का अहिंसानुव्रत निर्दोष रीति से पलेगा। मनसा वाचा कर्मणा हमारे द्वारा किसी को किसी प्रकार का कष्ट ना हो, ऐसी भावना से अपनी प्रवृत्ति में अहिंसा का पालन करना। अहिंसा महान व्रत है, धर्म ही नहीं बल्कि अहिंसा को परम धर्म कहा गया है।
क्या कहा गया है? हाँ, और अहिंसा शब्द जैनियों का एक विशेष शब्द है। किसी के यहाँ करुणा आता है, किसी के यहाँ भाईचारा आता है, किसी के यहाँ दया आता है, लेकिन अहिंसा का जो शब्द है या जैनियों का एक विशेष शब्द है, जिसके भाव से जैनी लोग श्रावकाचार और त्यागी लोग मुनिजन लोग मूलाचार का पालन करते हैं। इस तरह से यह अहिंसा व्रत के अतिचारों की व्याख्या आपके सामने रखी गई।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक थे स्वर्गीय श्रीमती मांगी देवी नथमल जी बाकलीवाल की स्मृति में घीसूलाल धनराज विमला देवी, पन्नालाल उषा देवी, हुकुमचंद गुणमाला, महेंद्र अलका, सुरेंद्र वैशाली, प्रवीण मोनिका, नरेंद्र विनीता, राजेंद्र सारिका, विनय प्रज्ञा, अमित सपना, अनुराग सोनल, रौनक मानसी, अनीश हर्षिता, वर्धमान अक्षांशी, रोहित विज्ञम अधिराज ईशय आर्यन एवं समस्त बाकलीवाल परिवार। जैन को ग्रुप गगराना वाले इचल करंजी मुंबई, अहमदाबाद, भीलवाड़ा, जयपुर।
आहार, औषध, अभय एवं ज्ञान शास्त्रों में वर्णित है ये चार प्रकार के दान, जिनसे होता है प्राणी मात्र का कल्याण। परम पूज्य वात्सल्य मूर्ति जिन धर्म प्रभाविका aryika रत्न श्री 105 सृष्टि भूषण mata ji की मंगल प्रेरणा एवं आशीर्वाद से सृष्टि मंगलम सेवा समिति द्वारा बच्चों की शिक्षा, असहाय गरीबों को इलाज एवं रोजगार प्रदान कर की जा रही है अद्भुत।